Hindi Sahitya Sampoorana Ghatanachakra quick revision with Aarti Sharma. दोस्तों, आपको मेरा चैनल पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ मेरे वीडियोस के अगले नोटिफिकेशंस को पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। तो दोस्तों, आज हम करेंगे घटना चक्र का पार्ट 166 यानी 166। तो चलिए देखते हैं अपने अगले प्रश्न। गौर करें दोस्तों, प्रश्न है, खड़ी बोली हिंदी का विकास किस भाषा से हुआ है? तो दोस्तों, खड़ी बोली हिंदी यानी कौरवी का विकास हुआ है दोस्तों अपभ्रंश से। ठीक है, इस प्रश्न को हम पिछले वीडियो में भी कर चुके हैं, तो अब हम इसे डिस्कस नहीं करेंगे। ठीक, चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है दोस्तों, दिल्ली व मेरठ, दिल्ली व मेरठ के आसपास की बोली का क्या नाम है? तो ऑप्शन सी खड़ी बोली। खड़ी बोली यानी कौरवी बोली बोली जाती है कहाँ पर? दिल्ली व मेरठ के आसपास के क्षेत्र में। ठीक है, तो ध्यान रखेंगे दोस्तों, इंपॉर्टेंट बात है। अगला प्रश्न है दोस्तों, बिहारी हिंदी का विकास, बिहारी हिंदी, ठीक है, जो कि देखते हैं, पहले प्रश्न पढ़ते हैं। बिहारी हिंदी का विकास किस प्राकृत या अपभ्रंश से माना जाता है? किस प्राकृत या अपभ्रंश से माना जाता है? तो दोस्तों ऑप्शन बी मागधी से। किससे? मागधी से माना जाता है बिहारी हिंदी का विकास। और बिहारी हिंदी के अंतर्गत कितनी बोलियां आती हैं, उपबोली? तो दोस्तों तीन। कौन कौन सी? भोजपुरी, मगही और मैथिली। ठीक है, ध्यान रखेंगे। तो बिहारी हिंदी का विकास किससे? मागधी से हुआ है। ठीक है, अगला प्रश्न है दोस्तों, ध्यान दें, हिंदी खड़ी बोली, हिंदी खड़ी बोली किस अपभ्रंश से विकसित हुई है? तो दोस्तों ऑप्शन सी शौरसेनी अपभ्रंश से। शौरसेनी अपभ्रंश से हिंदी खड़ी बोली विकसित हुई है। ठीक है, तो पहले शौरसेनी, शौरसेनी के बाद इसका जो रूप आएगा क्या आएगा? पश्चिमी हिंदी। ठीक है, एक रूप है ये, जबकि चार हैं टोटल। ठीक है, तो पश्चिमी हिंदी, पश्चिमी हिंदी में पांच रूप हैं बोलियों के। ठीक, जिसके अंतर्गत एक बोली कौन सी है? खड़ी बोली। ठीक, तो ये बात आप ध्यान रखेंगे, खड़ी बोली। ठीक है, पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत, जो कि पार्ट है किसका? शौरसेनी अपभ्रंश का। ठीक है, तो इस प्रश्न का सही, सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन सी शौरसेनी अपभ्रंश। ठीक है, खड़ी बोली हिंदी का विकास शौरसेनी अपभ्रंश से हुआ है। अगला प्रश्न है दोस्तों, खड़ी बोली का दूसरा नाम क्या है? तो खड़ी बोली का दूसरा नाम है दोस्तों कौरवी। क्या है? कौरवी। ठीक है, याद रखेंगे।
अगला प्रश्न है दोस्तों, ध्यान दें, कौरवी भाषा, यहाँ पर शब्द क्या लगा है? भाषा। तो कौरवी भाषा का उदय किससे हुआ है? तो अभी हमने पढ़ा ऑप्शन ए पश्चिमी हिंदी से। किससे? पश्चिमी हिंदी से। और कौरवी, कौरवी भाषा का अन्य नाम क्या है? ब्रज भाषा। ठीक है, ब्रज भाषा, सॉरी ब्रज भाषा नहीं, ब्रज भाषा नहीं, गलत बता दिया, खड़ी बोली। क्या? खड़ी बोली। ठीक है, ध्यान रखेंगे, खड़ी बोली। तो पश्चिमी हिंदी का रूप है क्या? कौरवी भाषा या खड़ी बोली। और पश्चिमी हिंदी किसके अंतर्गत आती है? तो शौरसेनी अपभ्रंश। बार बार इसलिए रिपीट कर रही हूँ दोस्तों, बार बार इसीलिए रिपीट कर रही हूँ ताकि दिमाग में चीजें बैठ जाएं। ठीक है, बहुत ज्यादा पूछा जाता है यहाँ से प्रश्न, तो ध्यान रखें दोस्तों। ठीक है, इसका सही उत्तर क्या है? ऑप्शन ए पश्चिमी हिंदी। कौरवी भाषा का उदय पश्चिमी हिंदी से हुआ। अगला प्रश्न है दोस्तों, ध्यान दें, कौरवी किस बोली को कहते हैं? तो कौरवी कहते हैं दोस्तों ऑप्शन बी खड़ी बोली को। किसको? खड़ी बोली, यानी पश्चिमी हिंदी का एक रूप कौरवी। ठीक है, कौरवी जिसका अन्य नाम क्या है? खड़ी बोली है। ठीक है, ध्यान रखें, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है दोस्तों, ध्यान दें, बिहारी हिंदी, बिहारी हिंदी की बोली का नाम क्या है? तो बिहारी हिंदी की बोली का नाम है दोस्तों ऑप्शन ए मगही। ठीक है, मगही, ध्यान रखें, बिहारी हिंदी के अंतर्गत आती है मगही। ठीक है, और कौन सी? मैथिली भी आती है और भोजपुरी भी आती है, दो और आती हैं। ठीक है, ध्यान रखें, Tgt परीक्षा 2013 में पूछा गया प्रश्न है, ये इंपॉर्टेंट है। और बिहारी हिंदी क्या है? तो बिहारी हिंदी दोस्तों मागधी, मागधी अपभ्रंश, मागधी ध्यान रखें, ये मागधी अपभ्रंश नाम है पूरा भाषा का। ठीक है, मागधी अपभ्रंश। और मगही क्या है दोस्तों? मगही एक बोली है, उपबोली है। ठीक है, किसके अंतर्गत? मागधी अपभ्रंश के अंतर्गत। ठीक है, ये मगही और मागधी एक जैसे लगते हैं देखने में, तो आपको ये बातें भी समझनी है। ठीक है दोस्तों, तो इसका सही उत्तर है बिहारी हिंदी की बोली का नाम है दोस्तों मगही। ठीक है, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है, ध्यान दें, मगही किस उपभाषा की बोली है? तो मगही ऑप्शन डी बिहारी उपभाषा की बोली है। ठीक है, सबसे पहले क्या आती है? भाषा, फिर क्या आती है? उपभाषा। ठीक है, फिर क्या आती है? बोली। ठीक है, फिर आती है बोली। सही है, तो सबसे पहले क्या हो गई?
भाषा हो गई। तो मगही किस उपभाषा की बोली है दोस्तों? तो ये है बिहारी। तो उपभाषा क्या हो गई? बिहारी, ठीक है, बिहारी। और भाषा क्या हो गई? माग मागधी, मागधी, ठीक है, ये भाषा हो गई। बोली क्या हो गई? मगही, ठीक है, मगही, ये हो गई बोली, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे दोस्तों ये बातें, ठीक। तो इसका सही उत्तर क्या है? ऑप्शन डी, बिहारी हिंदी, ठीक है। अगला प्रश्न है दोस्तों, गौर करेंगे, क्या है? पूर्वी हिंदी का विकास, पूर्वी हिंदी का विकास इनमें से किस अपभ्रंश में हुआ है? तो ऑप्शन बी अर्धमागधी, ठीक है, अर्धमागधी अपभ्रंश से पूर्वी हिंदी का विकास हुआ है, ठीक है। तो अर्धमागधी अपभ्रंश एक भाषा है, ठीक। फिर आ गई हमारी क्या? पूर्वी हिंदी, ठीक है। पूर्वी हिंदी के बाद आ गए पूर्वी हिंदी के तीन रूप, ठीक है, जिसमें आ गई अवधी, बघेली और छत्तीसगढ़ी, ठीक है। तो ये बात भी ध्यान रखेंगे। तो दोस्तों इसका सही उत्तर क्या है? इस उत्तर का सही, इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी अर्धमागधी अपभ्रंश, ठीक है। पूर्वी हिंदी का विकास अर्धमागधी अपभ्रंश से हुआ है। अगला प्रश्न है दोस्तों, ध्यान दें, बिहार की राजधानी, बिहार की राजधानी पटना किस बिहारी बोली क्षेत्र में स्थित है? तो दोस्तों ऑप्शन सी मगही, मगही बोली क्षेत्र में, मगही बिहारी बोली क्षेत्र में स्थित है पटना। और पटना क्या है? बिहार की राजधानी है, ठीक है। देखते हैं व्याख्या, गौर करेंगे दोस्तों। मगही शब्द, मगही शब्द मागधी का विकसित रूप है, ठीक है। देखो यहाँ पर क्लैरिफिकेशन मिल रही है दोनों ही शब्दों के बीच में, ठीक है, क्या अंतर है देखते हैं। तो मागधी, मागधी पहले शब्द था, क्या था? मागधी। बाद में इसका विकसित रूप क्या बना? मगही, ठीक है। जैसे जैसे समय बीतता गया, चीजें आसान होती गई, तो मागधी से बन गया क्या? मगही, ठीक है। लेकिन ये बात ध्यान रखें कि अगर हम डीप स्टडी करेंगे तो मगही किसके अंतर्गत आएगा? मागधी के, ठीक है। मागधी, मागधी के बाद बिहारी हिंदी, उसके बाद उसकी एक बोली है मगही, ठीक है। ये बात ध्यान रखेंगे दोस्तों। देखते हैं व्याख्या फिर से। मगही शब्द मागधी का विकसित रूप है, ठीक है। कुछ लोग इसे मागधी भी कहते हैं, ठीक है, मागधी भी कहते हैं। यह बोली पूरे गया जिले में, कहाँ पर? गया, बिहार में पड़ता है, ठीक है। तो गया जिले में तथा पटना, पटना, हजारीबाग, मुंगेर, पलामऊ, ठीक है, पलामऊ, शायद पलामऊ ही, पालामऊ है, यहाँ पर स्पेलिंग एरर लग रहा है मुझे, मुझे जगह के बारे में जानकारी नहीं है, तो प, पालामऊ कुछ ऐसा नाम है, बिहार का, बिहार की कोई जगह है, ठीक। भागलपुर तो मैंने सुना है, भागलपुर और रांची, इन सभी जिलों में, जिलों के कुछ भागों में बोली जाती है क्या? मगही, ठीक है। तो ध्यान रखें दोस्तों, ये कुछ नाम है, पटना, हजारीबाग, मुंगेर, पाला, पालामऊ, ठीक है। मैं इसको यही पढ़ूंगी क्योंकि मुझे यही समझ आ रहा है, बाकी अगर मैं गलत हूँ तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं अगर आपकी जानकारी में हो तो, ठीक। देखते हैं अगला नाम है भागलपुर, फिर है रांची, ठीक है। ध्यान रखेंगे यहाँ पर बोली जाती है मगही, ठीक। बिहार के क्षेत्र हैं दोस्तों, ये बिहार के कुछ क्षेत्र हैं जो कि गया जिले, गया जिले के आसपास के क्षेत्र हैं, ठीक है। तो दोस्तों इस प्रश्न का बिहार की राजधानी पटना किस बिहारी बोली क्षेत्र में स्थित है? तो ऑप्शन सी मगही में, ठीक है, ध्यान रखें मगही बोली क्षेत्र में। गौर करेंगे अगले प्रश्न पर, आधुनिक भारतीय आर्य भाषाओं के उदय, आधुनिक भारतीय आर्य भाषाओं के उदय के पूर्व, यानी इन, इन भाषाओं के उदय से पहले आर्य भाषा का कौन सा रूप विद्यमान था? ठीक है, तो हम जो ये भाषा देख रहे हैं, आर्य भाषाओं का जो विकास देख रहे हैं, उद्भव देख रहे हैं, ठीक है, इसका प्राचीन रूप क्या था? तो दोस्तों ऑप्शन डी अपभ्रंश, ठीक है, अपभ्रंश था। और फिर अपभ्रंश की ये अलग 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 श्रेणियां थी जो मैंने आपको पढ़ाई, ब्राचड़, शौरसेनी, महाराष्ट्री, पैसाची, मागधी और अर्धमागधी, ठीक है, ये अपभ्रंश के रूप हैं, ध्यान रखें। व्याख्या देखते हैं, गौर करें, यहाँ पर भाषा का क्रम भी बता रखा है, ठीक है, तो ध्यान देंगे दोस्तों, क्या है देखते हैं। संस्कृत, पाली, प्राकृत भाषा से, ठीक है, संस्कृत, पाली, प्राकृत भाषा से होती हुई अपभ्रंश तक पहुंचती है, ठीक है। संस्कृत, संस्कृत भाषा जो थी, ठीक है, ये बात कर रहे हैं संस्कृत जो भाषा थी, ठीक है, इसका विकास हुआ। तो सबसे पहले पाली, पहले ये पाली में बदली, फिर ये प्राकृत में बदली, फिर ये धीरे धीरे अपभ्रंश में बदली और अपभ्रंश के बाद अवहट्ट में और अवहट्ट के बाद हिंदी में बदली, ठीक है। तो जो आज हम हिंदी पढ़ रहे हैं तो ये इस एक लंबी यात्रा के बाद हमारे सामने अस्तित्व में आई है भाषा, ठीक है। तो ध्यान से समझे, यानी कि जटिल थी पहले और जैसे जैसे इसका सरलीकरण होता गया धीरे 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 धीरे, ठीक है, तो समय के साथ साथ भाषा में भी परिवर्तन आता चला गया, ठीक है। तो ध्यान रखें, क्रम दोस्तों बहुत जरूरी है। संस्कृत, पाली, प्राकृत, अपभ्रंश, अवहट्ट, फिर हिंदी, ठीक है, तो ऐसे याद रखेंगे, ठीक। तो संस्कृत, अब ये क्या कह रहे हैं व्याख्या में देखते हैं।
संस्कृत पाली प्राकृत भाषा से होती हुई अपभ्रंश तक पहुंचती है, फिर अपभ्रंश अवहट्ट से, अपभ्रंश अवहट्ट से गुजरती हुई प्राचीन यानी कि प्रारंभिक हिंदी का रूप लेती है। और ये कब लेती है दोस्तों? एक हजार ईस्वी में, ठीक है, एक हजार ईस्वी में हिंदी अपना प्रारंभिक रूप यानी अस्तित्व में आ जाती है, ध्यान रखें, ठीक है। विशुद्ध हिंदी एवं अन्य आधुनिक भाषाओं का आरंभ अपभ्रंश से माना जाता है, ठीक है। तो जो विशुद्ध हिंदी आज हम देखते हैं, ठीक है, और जो आधुनिक भाषाएं हैं, इन सभी का आरंभ कहाँ से माना जाता है? अपभ्रंश से ही माना जाता है। तो मुझे लगता है ये टॉपिक आपकी दिमाग में बहुत अच्छे से छप गया होगा, ठीक है, आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर नहीं आया है तो आप वीडियोस को दोबारा देखें, स्क्रीनशॉट लेकर के देखें दोस्तों, अपनी पढ़ाई के साथ कोई भी समझौता ना करें, ठीक है। थोड़ा समय ज़्यादा लगेगा लेकिन चीज़ों को एकदम क्लियर करके चलें, ठीक। अगला प्रश्न है दोस्तों, ध्यान दें, आधुनिक भारतीय भाषाओं का विकास किससे हुआ है? तो अभी हमने पढ़ा था दोस्तों, अपभ्रंश से हुआ है, ठीक है, ध्यान रखें। अगला प्रश्न है दोस्तों, सिंधी भाषा, सिंधी भाषा का संबंध किससे है? तो मैंने बताया था जैसे ही प्रश्न में सिंधी आए तो दिमाग में आना चाहिए एकदम से ब्राचड़, या फिर प्रश्न में आए ब्राचड़ तो आपको सिंधी भाषा दिमाग में आनी चाहिए, ठीक है। तो सिंधी भाषा का संबंध किससे है? तो ब्राचड़ अपभ्रंश से है। किससे? ब्राचड़ अपभ्रंश से, ठीक है। Tgt परीक्षा 2011 का प्रश्न है ये। देखते हैं प्रश्न की व्याख्या, गौर करें दोस्तों। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन, उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड ने अपनी प्रारंभिक उत्तर कुंजी में इस प्रश्न को गलत बताया था, ठीक है। पहले तो ये गलत ही बता दिया था, लेकिन बाद में जब संशोधित उत्तर कुंजी आई तो इस प्रश्न का उत्तर ऑप्शन बी माना गया। ऑप्शन बी होना भी चाहिए, यही सही उत्तर है इसका, ठीक है। तो सिंधी भाषा का संबंध ब्राचड़ अपभ्रंश से है। किससे? ब्राचड़ अपभ्रंश से, ठीक है, ध्यान रखें। अगला प्रश्न है दोस्तों, ध्यान दें, निम्नलिखित में से असत्य कथन को चुनिए। तो असत्य कथन चुनना है, ठीक है, तो ध्यान दें, असत्य कथन है क्या? ऑप्शन डी, यानी कि गलत है, झूठ है, ठीक। राजस्थानी उपभाषा का विकास पैशाची अपभ्रंश से हुआ है, यह कथन बिल्कुल गलत है।
ठीक है, तो राजस्थानी उपभाषा का विकास पैशाची अपभ्रंश से नहीं हुआ, किससे हुआ है? ये हुआ है शौरसैनी अपभ्रंश से। व्याख्या में देखें, शौरसैनी अपभ्रंश से हुआ है, ठीक है। जबकि जो पैशाची अपभ्रंश है, ठीक है, पैशाची अपभ्रंश की जो बोलियां हैं, ठीक, वो कौन सी है? एक है लहंदा और एक है पंजाबी, लहंदा और पंजाबी, ठीक है, ये है। जबकि राजस्थानी उपभाषा का विकास किससे हुआ है? शौरसैनी अपभ्रंश से, ठीक है, ध्यान रखें। बाकी के भी ऑप्शन देख लेते हैं दोस्तों। सही ऑप्शन है बाकी के तीन ऑप्शन क्या है? ऑप्शन ए रीवा, सतना, शहडोल। रीवा, सतना, शहडोल बघेली के क्षेत्र हैं, ठीक है। तो बघेली बोली कहाँ कहाँ बोली जाती है? रीवा में, सतना में और शहडोल में, ठीक है, ध्यान रखें। और बघेली किसका रूप है दोस्तों? तो पूर्वी हिंदी का, यानी अर्धमागधी का रूप है बघेली, ठीक है। फिर है ऑप्शन बी। ऑप्शन बी क्या है? ध्यान दें, वर्धा की राष्ट्रभाषा सुधार समिति की ओर, वर्धा की राष्ट्रभाषा सुधार समिति की ओर से देवनागरी में जो सुधार हुआ वह स्वर खड़ी के नाम से जाना जाता है। किस नाम से? स्वर खड़ी, ठीक है, खड़े स्वर लिखे जाते हैं इसमें देवनागरी लिपि, जैसे कुछ भी लिखेंगे तो ये खड़े खड़े से रहेंगे स्वर, ठीक, तो यानी कि लेंथ लेंथ में रहते हैं ये, ठीक। तो वर्धा यूनिवर्सिटी कहाँ पे है ये? पुणे में, ठीक है। और हिंदी की हिंदी विश्वविद्यालय है दोस्तों ये, ठीक। वहाँ की वर्धा यूनिवर्सिटी की राज्य भाषा सुधार समिति है एक, जिसने देवनागरी में जो सुधार किए, यानी देवनागरी क्या है? हिंदी की लिपि है, ठीक है। तो जो सुधार किए तो वह किस नाम से जाना गया वह सुधार? तो स्वर खड़ी के नाम से जाना गया, ठीक है, ध्यान रखें दोस्तों, इंपॉर्टेंट बात है। अगला बिंदु है दोस्तों, ध्यान दें, अगला बिंदु है खड़ी बोली का एक अन्य नाम, खड़ी बोली का एक अन्य नाम कौरवी है। क्या है? कौरवी है, ठीक है। ये बात मैं कई बार रिपीट कर चुकी हूँ, अब तो आपकी दिमाग में छप जानी चाहिए, ठीक है। तो ध्यान रखें दोस्तों, ये सारी बातें इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? ऑप्शन डी सही। क्यों? क्योंकि गलत यही है, कथन में असत्य पूछा गया है तो असत्य ये है, ठीक है। राजस्थानी उपभाषा शौरसैनी अपभ्रंश से विकसित हुई है, ठीक है, ना कि पैशाची अपभ्रंश से, ठीक है। तो दोस्तों हमारा आज का ये वीडियो यहीं समाप्त होता है। Thanks for watching. अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो इन्हें लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ मेरे वीडियोस के अगले नोटिफिकेशंस को पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। धन्यवाद दोस्तों।